हेलो, नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम प्रियंका है और स्वागत है आपका मेरे चैनल में। आज हम शेयर करेंगे आपके साथ आलू गोभी की sukhi sabji। sukhi sabji बनाएंगे मसालेदार। आप ये सब्जी पूरी पराठे रोटी के साथ खाएंगे तो बहुत टेस्टी लगेगा। वैसे आप इसे किसी के साथ भी खा सकते हैं, टिफिन लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं। एक बार देखिएगा वीडियो को लास्ट तक, रेसिपी आपको पसंद आएगी। तो चलिए हम बनाते हैं आलू गोभी की sukhi sabji। तो सबसे पहले गैस पे एक पैन चढ़ाए हैं, पैन में डाले हैं सरसों तेल। तेल जब गर्म हो जाएगा तो इसमें हम गोभी डालेंगे। गोभी को यहाँ पे मीडियम साइज में हम कट किए हैं, ना छोटा है ना बड़ा है, आप देख सकते हैं। तो पूरे गोभी को हम तेल में रख लेंगे और गोभी को अच्छे से फ्राई करना है। तो यहाँ पे हम पूरे गोभी रख लिए हैं। पूरे गोभी के ऊपर ना एक ब्राउन सा लेयर आ जाए तब तक आप इसे अच्छे से चलाते हुए फ्राई कर लीजिए। गैस का फ्लेम मीडियम रखिएगा और बीच-बीच में इसे चलाते रहिएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं गोभी के ऊपर एक ब्राउन सा लेयर आ गया है। तो पूरे गोभी को हम निकाल लेंगे और सेम कढ़ाई में आलू फ्राई कर लेंगे। आलू को भी साफ़ करके कट करके रखे हुए हैं। आप चाहे तो आलू गोभी दोनों साथ में फ्राई कर सकते हैं, पर यहाँ पे कढ़ाई मेरा छोटा था तो इसलिए हम दोनों को अलग-अलग फ्राई किए हैं। तो यहाँ पे आलू रख लिए हैं। आलू के ऊपर भी एक ब्राउन सा लेयर आ जाए तब तक इसे भी फ्राई कर लीजिए। फ्राई ज़रूर कीजिएगा, इससे सब्जी में बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो यहाँ पे आलू भी अच्छे से फ्राई हो गया है। आलू भी हम निकाल लेंगे और सेम कढ़ाई में बनाएंगे मसाला। तो यहाँ पे पूरे आलू हम निकाल लिए हैं। थोड़ा सा तेल इसमें और रखेंगे, थोड़ा सा ज़्यादा हम तेल लिए हैं, आप चाहे तो कम तेल में भी बना सकते हैं। एक छोटी चम्मच के करीब इसमें जीरा डाले हैं। जीरा को थोड़ी देर भून लीजिए और अब इसमें हम डालेंगे दो तेज पत्ता और दो साबुत लाल मिर्च और इसे भी थोड़ी देर भून लेंगे। अब इसमें हम डालेंगे प्याज। तो यहाँ पे प्याज को ना हम लंबाई शेप में थोड़ा सा मोटा चॉप किए हैं। प्याज एकदम महीन चॉप करके नहीं रखिएगा, आप देख सकते हैं थोड़ा सा मोटा मोटा है ये, और लंबाई शेप में ही इसे चॉप कीजिएगा। और प्याज का कलर हल्का सा चेंज हो जाए, हल्का सा प्याज सॉफ्ट हो जाए तब तक हम इसे भून लेंगे। और यहाँ पे आप देख सकते हैं प्याज का कलर थोड़ा सा चेंज हो गया है, इससे ज़्यादा हमें नहीं भूनना है। यहाँ पे हम इसमें डालेंगे एक चम्मच से थोड़ा सा कम है ये अदरक लहसुन का पेस्ट, और इसे डाल के इसे थोड़ी देर और हम भून लेंगे। तो यहाँ पे हम इसे थोड़ी देर भून लिए हैं और अब गैस को बिल्कुल सिम कर दीजिए और इसमें डालेंगे सूखे मसाले। तो एक चम्मच हल्दी पाउडर डाले हैं और अब इसमें एक चम्मच ये तीखा वाला मिर्ची पाउडर है, एक चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे और एक चम्मच यहाँ पे हम जीरा पाउडर भी डालेंगे। इसे अच्छे से मिक्स कीजिए, एक मिनट आप इसे भून लीजिए। तो एक मिनट करीब हम इसे भून लिए हैं और अब इसमें हम डालेंगे टमाटर। और टमाटर को पीस के नहीं डालना है, बस महीन चॉप करके डाल लीजिए। यहीं पे टेस्ट के अनुसार हम नमक डाल लेंगे।
नमक डालने से टमाटर जल्दी सॉफ्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे हम टेस्ट के अनुसार नमक डाल लिए हैं। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और थोड़ी देर के लिए कवर कर देंगे। बस दो मिनट के लिए आप इसे कवर कर दीजिए। गैस का फ्लेम मीडियम रखिएगा। तो यहाँ पे हम इसे अच्छे से मिक्स कर लिए हैं और कवर कर देते हैं। और दो मिनट कवर करके हम यहाँ पे इसे पका लिए हैं और देख सकते हैं आप टमाटर सॉफ्ट हो गया है। तो थोड़ा सा टमाटर को मैश कर लीजिए। इसे मसाले को हमें भुनना नहीं है, तेल छूटने तक मसाले को भुनना नहीं है, बस थोड़ा सा टमाटर यहाँ पे मैश हो जाए। और यहाँ पे थोड़ा सा टमाटर हम मैश कर लिए हैं तो इसमें आलू गोभी रख लेंगे। आलू गोभी रख के इसे अच्छे से मिक्स कीजिए और कवर कर दीजिए। और फिर इसके बाद आपको कवर करके तब तक पकाना है जब तक आलू गोभी अच्छे से पक न जाए। बीच बीच में आप इसे चलाते रहिएगा, थोड़ी थोड़ी देर पे इसके साइड को चेंज करते रहिएगा और जब तक आलू गोभी पक न जाए तब तक बस इसे हमें पका लेना है। और यहाँ पे हम इसे थोड़ी देर कवर करके पका लिए हैं और आलू गोभी सब्जी पूरी तरह से तैयार है। देख सकते हैं आप मसाला अच्छे से भुना गया है, मसाले से तेल अलग दिखने लगा है और मसाले का जो मॉइस्चर है ना इसी में ये सब्जी पक जाता है। तो आलू हम कट करके चेक कर लिए, आप देख सकते हैं आलू अच्छे से पक गया है, सब्जी पूरी तरह से तैयार है। यहाँ पे गैस को हम बंद कर देंगे और इसमें डाल लेंगे गरम मसाला पाउडर और कटे हुए धनिया का पत्ता। अगर आपको पसंद है तो ज़रूर डालिएगा। इसे अच्छे से मिक्स कीजिए और आलू गोभी की sukhi sabji बनके पूरी तरह से तैयार है। अच्छे से मिक्स करके थोड़ी देर के लिए हम इसे कवर कर देंगे और फिर इसके बाद हम इसे सर्व करेंगे। बहुत टेस्टी आलू गोभी की सब्जी बनके तैयार है। आप इसे टिफ़िन लंच बॉक्स में दे सकते हैं, पराठे पूरी के साथ खा सकते हैं, चावल के साथ भी खा सकते हैं, किसी के साथ भी खा सकते हैं, सबके साथ ये बहुत टेस्टी लगता है। तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और हमें बताइएगा कि कैसा लगा मेरा ये रेसिपी। अगर मेरा रेसिपी आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल का बटन भी प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा हर वीडियो आपके पास पहुंच सके। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और अगर कुछ अच्छा नहीं लगे तो वो भी हमें ज़रूर बता दीजिए ताकि हम उसे सुधार सकें। Thank you. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक और अच्छी सी रेसिपी के साथ।